सब्सक्राइब तो वाइब इंस्टिटूट और इंट्रोइशनल एजूकेशन्स अबाउट कम्प्यूटर्स एंड टेक्निकल्स हैं हलो स्टूडेंट्स इस वीडियो में हमें एंट्रोइट एप डेवलप्मेंट में फ्यूचर कैसे बनानी हैं ये जाननी हैं फ्यूचर बनाने के लिए तो सबसे पहले आपको प्रॉपर वे में पढ़ाई करनी होंगी अगर आप प्रॉपर वे में शही सेलेवस के अनुशार एंट्रोइट एप डेवलप्मेंट नहीं पढ़ोगे तो android में फ्यूचर आपकी नहीं बनेंगी जिन बच्चों ने आज तक कभी भी किसी भी प्रकार के Languages को नहीं पढ़ा है Programming Languages को उनके लिए Android App Development है ही नहीं अगर आप First Time Computer Science के Language में इंटर कर रहे हैं तो डिरेक्ट आपको Android App Development की कोर्स नहीं करनी चाहिए अगर आप पैशा करोगे तो आपको कई प्रकार के Benefits नहीं मिलेंगे और आप उतना ही सीख के रह जाओगे जितना आपको शिखाया साएगा Android App Development सीखने से पहले अगर आपकी ये Expectation है कि मैं सीखने के बाद अपनी मर्जी का App बनाऊंगा और अपने Financial Conditions को ठीक कर लूँगा तो इसके लिए आपको कुछ प्रॉपर रूल्स और रेगुलेशन को फॉलो करने होंगे जबही भी Android Development की हम कोर्स करते हैं या कोई भी Software Development की हम कोर्स करते हैं उनमें आपको वही पढ़ाया जाता है जितना सलयवश में मौजूद होता है अब Depend आप पे करता है कि आप पढ़ते कैसे हो अगर आप शही रूप से पढ़ोगे तब ही जाकर जो आप सोच पाओगे उसको जेनरेट कर पाओगे तो ये possible कैसे है जरा इसको जानते हैं Software Development से related कोई भी कोर्स करने से पहले at list कुछ programming languages को पढ़ ले programming language पढ़ने से मतलब नहीं है कोई भी एक proper way का languages आपको आना चाहिए मैं आपको रेकमेंट करूंगा HTML और CSS at list जरूर पढ़ ले ये पढ़ने से क्या benefit मिलेगा कम से कम आपको एक website बनाने जरूर आज जाएंगी और आपके पास design का pattern भी होगा आपको पता होगा कि एक software का design कैसे होता है अगर आप ये दोनों languages को पढ़ लेते हो तो अब depend आप पे करता है अगर आपको जल्दबाजी है Android app development पढ़ने की तो आप web design का दो ही language पढ़े लेकिन software development के field में जल्दबाजी करने से हम वह ऐसे developer नहीं बन पाते हैं जैसा हम अपने बारे में सोचते हैं अगर आपको ऐसी एक्षा है कि आप जैसा चाहूँ ऐसा software बना सको तो इसके लिए आपको languages पे शमय देना होगा तो मेरे कहने का मतलब है कोई भी software development सीखने से पहले एटलिस्ट web design यानकि website बनाना जरूर सीख लेजिए इससे आपकी concepts clear हो जाएंगी कि एक software का design कैसा होता है और software काम कैसे करता है अब चराब थ्यान से देखिए मैंने यहाँ पे कुछ languages को लिस्टेट कर दिया है अगर आप इन languages को पढ़ने के बाद किसी भी परकार के software development की course करते हो जैसे की Android app development, desktop app development या iOS app development तो उसमें आपको काफी ज़्यादा benefit मिलेगा कोई भी institution या कोई भी teacher आपको बेवकूफ at least नहीं बना पाएगा अब आप पहली बार अगर Android app development या desktop app development या iOS app development सीखने चाओगे आपको कैसे पता होगा कि कौन सा चीज कैसे पढ़नी चाहिए दिया जाएगा आपस वही पढ़के रह जाओगे आपको पता भी नहीं चलेगा कि क्या पढ़ाया गया और क्या छोर दिया गया तो इसके लिए at least इतने सारे languages आने चाहिए अब कोमन सी बात है इतने सारे languages अगर आपको अच्छी तरह से आते हैं तो institution जाने की अवश्यक्ता नहीं है android app development को शीखने के लिए आप internet की माध्यम से ही android application, desktop application या iOS application को develop करना सीख जाओगे यहां मैंने priority के तोर पे लिखा है यानि कि जिसके बाद जिस language को पढ़नी चाहिए मैंने वैसे ही define कर दिया है आप ऐसे ही step by step पढ़ लिजिए फिर सोचिए किसी भी software development वाले course के बाड़े में Dear students, मैं आपको recommend करूँगा कि web institution की online software engineering class से चलती है At least अगर आप उसको join करोगे तो उसमें सभी परकार के software development करना आप सीख जाओगे एकदम basic से लेके advanced level तक आपको सब कुछ industrial training के pattern पे दिया जाता है इस course को शीखने के लिए आपको कोई भी language पहले से आनी जरूरी नहीं है इसमें already शुरू से ही आपको पढ़ाया जाएगा Two years की course है, course काफी beneficial है, trademark affiliated institution है, certificate का value worldwide होका course की बहतर information के लिए आप description को चेक किजिए या हमारी website www.webinstitute.com पे visit किजिए description में number भी है, counselor को call किजिए और जो भी information चाहिए वो ले लीजिए वीडियो में perfections लगा हो तो वीडियो को like जरूर करे, अपने friends में जरूर share करे कोई problems है या curious है तो whatsapp पे join करे या comment box में write करे so kindly मेरे teaching experience को promote करे, मेरे channels को subscribe करने ना भूले और subscribe करने के बाद bell button पे click करे so stay tuned to our channel guys, thanks for watching our video, have a great day subscribe to web institute and get the international education about computers and technicals you